Thermal power plant can lead to, और इनमें से कौन सा है ये हमें सेलेक्ट करना है। और वन बाई वन देखते हैं गाइस, समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। नाउ यूट्रोफिकेशन क्या है? यूट्रोफिकेशन बेसिकली एक टर्म है related to water pollution, right. Now eutrophication एक वर्ड है, अ, जो कि बेसिकली ग्रीक वर्ड है, जो कि डिराइव किया गया है यूट्रोफोस से, E U T R O P H O S. Eutrophos एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है वेल नॉरिश्ड या एनरिच्ड। समझ में आया आपको? अब होता क्या है, देखिए, due to the excessive use of pesticides, fertilisers, right, या डिटर्जेंट्स, इन सब में बेसिकली नाइट्रेट्स होते हैं या तो फॉस्फेट्स होते हैं। अब जब ये नाइट्रेट्स एंड फॉस्फेट्स पानी में, आपके पानी में चले जाते हैं इनके यूज की वजह से, तो एक्सेसिव एल्गल एंड, अ, जो प्लांट ग्रोथ है वो लेक्स के ऊपर होनी शुरू हो जाती है। जैसे ये, ये देख रहे हैं आप, एक नदी है और इसमें जो ग्रोथ है एल्गई और ये प्लांट ग्रोथ है ऊपर, ये बेसिकली यूट्रोफिकेशन है ना। यूट्रोफिकेशन बेसिकली एक नेचुरल प्रोसेस भी होता है, लेकिन due to the presence of nitrate and phosphates ये क्या होता है ना कि प्रोसेस तेज हो जाता है और कवरिंग ज्यादा हो जाती है ना। अब इसकी वजह से क्या हो जाता है कि जो ऑक्सीजन है अंदर एक्वाटिक एनिमल्स को ऑक्सीजन जाना पहुँचना लिमिटेड हो जाता है। अ, बेसिकली जो ऑक्सीजन है या यह क्रो-, अ, जो सरफेस है इसको क्रॉस नहीं कर पाती। उससे क्या होता है कि जो एक्वाटिक एनिमल्स हैं एंड प्लांट्स हैं वे मरना शुरू हो जाते हैं। तो बेसिकली इस पूरे प्रोसेस को ही आप बोलते हो यूट्रोफिकेशन। सो कुल मिला के पत, आपको क्या पता होना चाहिए, यूट्रोफिकेशन नाइट्रेट्स एंड फॉस्फेट्स की वजह से होता है, जो कि पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर्स या आपके डिटर्जेंट्स, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, इनसे जो आते हैं ये आपके नाइट्रेट एंड फॉस्फेट्स देते हैं, जिससे प्लांट और एल्गल ग्रोथ एक्सेसिव बढ़ जाती है, समझ रहे हैं? और एक्वाटिक एंड प्लांट एनिमल को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, जिसकी वजह से मर जाते हैं। ये यूट्रोफिकेशन है। ना कहीं भी इसमें थर्मल पावर प्लांट से कुछ आया है, कुछ, कुछ नहीं आया, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है ओजोन लेयर डिप्लीशन। ये हम पिछले क्वेश्चन में देख ही चुके हैं। ओजोन लेयर डिप्लीशन क्या है कि जब स्ट्रेटोस्फेयर में आपकी जो ओजोन लेयर है या ओजोन की जो क्वांटिटी है वो डिक्रीज होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आपकी अर्थ तक पहुँचना शुरू कर देती है और टेम्परेचर बढ़ाना शुरू कर देती है। तो डिप्लीशन किसकी वजह से होता है? Due to the presence of chlorofluorocarbons. And chlorofluorocarbons कहाँ से आते हैं? एसी से, रेफ्रिजरेटर से, एटसेट्रा। तो यहाँ से सीएफसी आते हैं, ठीक है। सीएफसी क्या बनाएँगे? सीएल डॉट। सीएल डॉट क्या बनाते हैं? CL O dot, right guys. So this is are also incorrect answer, ठीक है। ओजोन लेयर डिप्लीशन नहीं है। अगला है blue baby syndrome. Blue baby syndrome basically, अ, पानी में जब नाइट्रेट्स की क्वांटिटी परमिसेबल लिमिट से ज्यादा हो जाती है तब ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। नाउ ब्लू बेबी सिंड्रोम को बेसिकली आप ये इन्फेंट मेथियोमोग्लोबिनोमिया ये भी बोलते हैं, एक बार देख लेना गाइस, ये इतना ज़रूरी नाम नहीं है, बस समझ रहे हैं आप, है ना। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम को इसको ये भी बोलते हैं। और ये बेसिकली जब कैसे होगा, जब न, ये जरूरी है गाइस, ये इंपॉर्टेंट है, नाइट्रेट्स की क्वांटिटी जब परमिसेबल लिमिट से ज़्यादा हो जाती है तब ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है ना। हमारे वाटर में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग 50 पार्ट्स पर मिलियन यानी 50 ppm maximum permissible limit है, यानी इतना लेस देन या इक्वल टू नाइट्रेट्स प्रेजेंट है तो it is safe for drinking. लेकिन अगर इससे ज़्यादा है तो ये it can cause this BBS, right. समझ आपको। अब बेबी इसमें होता क्या है कि जो बच्चे हैं, इन्फेंट्स हैं, उन वे नीले पड़ने शुरू हो जाते हैं। नीले क्यों पड़ते हैं? हीमोग्लोबिन की कमी से। समझ में आपको। नो हीमोग्लोबिन क्या है? These are blood proteins responsible for carrying oxygen अपनी पूरी बॉडी में, ठीक है, पूरी बॉडी में ऑक्सीजन ले जाते हैं हीमोग्लोबिन। तो जब हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है ब्लू नाइट्रेट्स की होने की ज़्यादा होने की वजह से, तो जो बॉडी है वो नीली पड़नी शुरू हो जाती है। कुल मिला के ये है गाइस। तो इसमें भी आपका थर्मल पावर प्लांट से कुछ है नहीं रोल। अब लास्ट है एसिड रेन। एसिड रेन क्या है? देखिए गाइस, सिर्फ एसिड रेन में ये मत समझिएगा कि रेन है तो सिर्फ पानी के फॉर्म में ही बरसेगा, समझ रहे हैं? रेन से मतलब सिर्फ एसिड रेन हो गया, इसका बोल दिया इन्होंने, लेकिन एसिड रेन को आप क्या बोल सकते हो कि कुल मिला के एसिड डिपोजिशन, ये ज्यादा करेक्ट वर्ड होता है इसका, समझ रहे? सो मतलब एनी फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेशन, किसी भी तरह का प्रेसिपिटेशन हो रहा हो, चाहे वो रेन की फॉर्म में हो रहा हो, स्नो की फॉर्म में हो रहा हो, फोग की फॉर्म में हो रहा हो, हेल स्टॉर्म्स की फॉर्म में हो रहा हो, ठीक है, या इवन अगर डस्ट भी गिर रही है कुछ, अगर वो है, तो अगर ये सब एसिडिक है तो उसको एसिड डिपोजिशन या एसिड रेन बोलते हैं। नाउ जब मैं बोलता हूं कि ये सब एसिडिक है तो इसका मतलब क्या है कि इसमें एसिडिक कंपोनेंट्स हैं, सच एज सल्फ्यूरिक एसिड या फिर नाइट्रिक एसिड, ये इंपॉर्टेंट है। अगर इनके कम ये प्रेजेंट है इन सब में तो मेरी जो एसिड रेन है वो हो जाती है। समझ में आपको गाइस? नाउ एक बात समझिए पहले गाइस, जब मैं एसिड बोलता हूं इसका मतलब क्या है कि जो आपका नॉर्मल वाटर है, पानी है, जो प्रेसिपिटेशन हो रहा है, रेन हो रही है, उसमें जब मैं ये कह दूंगा कि H2O में एसिडिक कंटेंट ज़्यादा हो गया तो इसका मतलब क्या है कि इसकी पीएच नीचे हो गई, पीएच गिर गई इसकी, समझ रहे हैं? तो एक बात आप हमेशा याद रखिए कि इतना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रिपीट होता है कि जो आपका नॉर्मल रेन वाटर है उसकी जो पर, जो पीएच होती है इज 5.6। जब 5.6 से नीचे पीएच होना शुरू हो जाएगी तो मैं कहने लग जाऊंगा कि जो हमारा वाटर है या रेन है वो एसिडिक होना स्टार्ट हो गई। समझ आप? नाउ एक बात समझिए, पीएच है 5. यानी इसमें एच आयंस होते हैं। अब एच आयंस वाटर में आए कहाँ से? देखिए गाइस, H2O normally आपके CO2 से रिएक्शन करती है, जो आपको H2CO3 बना सकती है। H2CO3 again further divide हो सकता है, जो कि H ion and HCO3 negative दे देती है। तो कुल मिलाकर हम ये कह देते हैं कि क्योंकि ये क्या है, वीक एसिड है, तो H ion इसलिए मिल रहे हैं, जो 5.6 जो मिल रहा है ना आपको पीएच, वो इन इसकी वजह से मिल रहा है। ठीक, इतना आप समझ के चलिए, कोई अगर पूछेगा ना तो इस तरह का टर्म मान लेना कि यहाँ से एच आयंस है। अब ये जो एसिडिक कंटेंट सल्फ्यूरिक एसिड में या ये नाइट्रिक एसिड है, ये वाटर में आता कहाँ से है? भाई रेन पड़ रही है आसमान से, आसमान में कौन सी बोतल रखी है सल्फ्यूरिक एसिड या नाइट्रिक एसिड? अब देखिए होता क्या है, हमारे जो एटमॉस्फेयर में सल्फर डाइऑक्साइड गैस है, राइट, या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस है NO2, right. Now SO2 जब ऑक्सीडेशन होता है इसका O2 से, उसके बाद ये H2O से रिएक्ट करती हैं तो ये H2SO4 बना देती है। समझ रहे हैं? सल्फर डाइऑक्साइड गैस का ऑक्सीडेशन होता है, फिर वो H2O से रिएक्शन करती हैं पानी के साथ और H2SO4 बना देती है। सिमिलरली NO2 भी जब ऑक्सीडेशन होता है इसका O2 से और उसके बाद ये H2O से रिएक्ट करती हैं तो आपका HNO3 बनाती है। समझ में आपको? नाउ ये जो SO2 है, NO2 है, कहां से आई, ये अलग फंडा है। यहीं पे आपका क्वेश्चन सोल्व होता है। बेसिकली जो ये गैसेस हैं, सल्फर डाइऑक्साइड या NO2 dioxide, हमारे majorly burning of fossil fuel से प्रोड्यूस होती है। जैसे आप कोयला जला रहे हो थर्मल पावर प्लांट्स के अंदर, इस तरह से। नाउ वे जो बर्न कर रहे हो आप फॉसिल फ्यूल, उनके अंदर सल्फर और नाइट्रोजनस मैटर प्रेजेंट होना चाहिए, तभी तो सल्फर से SO2 और नाइट्रोजन से NO2 मिलता है, राइट। और फॉसिल फ्यूल्स का एग्जांपल, जैसे आप पावर स्टेशन में क्रूड ऑयल बर्न कर रहे हो, थर्मल पावर प्लांट में, या पेट्रोल यूज कर रहे हो, डीजल यूज कर रहे हो, इस तरह से जितनी भी आपकी मोटर गाड़ियां हैं, ये आपकी जो कार्स हैं, तो इसमें से भी आपका पेट्रोल और डीजल जल रहा है, तो इससे भी सल्फर डाइऑक्साइड और NO2 बन जाती है, जो कि ऑक्सीडेशन के बाद फिर H2O से रिएक्शन करने के बाद H2SO4 and HNO3 बना देती है। इसका मतलब आपके एटमॉस्फेयर में HNO3 H2SO4 हो गया और वाटर के साथ जब नीचे पड़ेगी तो एसिड रेन होना शुरू हो जाता है। इतना समझ में आ गया? तो इसका मतलब ये एसिड रेन क्यों हुई? क्योंकि बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल से थर्मल पावर प्लांट में तो एसिड रेन बन रही है। तो मेरा करेक्ट आंसर ये हो गया। I hope guys आपको समझ में आया ना। इसके बाद एक चीज और समझिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो एसिड रेन है भाई, ये हार्मफुल क्यों है?
समझे? सो, और किन किन चीजों के लिए हार्मफुल है? बेसिकली गाइस जो एसिड रेन है इज हार्मफुल फॉर अपने एग्रीकल्चर। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि सीधे सीधे आंसर आएंगे, ये एनसीईआरटी से डायरेक्ट उठाई हुई मैंने। जैसे एग्रीकल्चर है, ट्रीज हैं, प्लांट्स हैं, इनसे बेसिकली इनको बेसिकली हार्मफुल करता है, क्योंकि जब एसिड इनके ऊपर गिरेगा तो ये खराब हो जाएगी फसल, समझ रहे? और इनके क्या करता है, जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो बहा देता है। भाई एग्रीकल्चर में जो आप पढ़ा कर रहे हो, ट्रीज हैं, प्लांट्स हैं, इन सबको कर देता है, समझ रहे गाइस? सिमिलरली जब ये लेक्स या आपकी नदियों में जाता है पानी, तब जो आपकी एक्वाटिक लाइफ है प्लांट्स की या एनिमल्स की, उनको भी हार्मफुल पहुंचाती है। तो लैंड पे भी और आ, आपके समुंदर में भी दोनों हर जगह ये नुकसान पहुंचाती है। सिमिलरली ये जो एसिड रेन्स हैं, ये जो पाइप्स हैं हैवी मेटल से बने हुए होते हैं, उनको भी कोरोड कर देती है, उनमें जंग लगा देती है, कोरोड कर देती है। Now heavy metal जैसे आयरन, लेड, कॉपर, इन सबको ये कोरोड कर देती है, समझ रहे हैं? ऑल्सो जैसे आपके मार्बल हैं, जैसे ताजमहल है ना, वो ऐसे ही मार्बल है, उनको भी कोरोड कर देती है, या उनकी जो बेसिकली जो बिल्डिंग्स हैं, बिल्डिंग मटेरियल है, वो खराब कर देती है। तो शो बेसिकली खराब होनी शुरू हो जाती है, समझ में आप गाइज आपको? सो, जैसे इसमें ना एक बहुत कॉमन एग्जाम्पल है जो अभी आपको मैंने बताया ताजमहल का। और ताजमहल बेसिकली व्हाइट मार्बल से बना है, संगे मरमर, जो कि कैल्शियम कार्बोनेट है बेसिकली। तो जब ये फॉर एग्जाम्पल H2SO4 के साथ रिएक्शन करता है तो ये क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा इसको H A S O four में कन्वर्ट कर दिया, H two O, और अगेन सी ओ टू गैस निकल गई, समझ रहे? तो कुल मिला के जो आपका मार्बल है उसको डिस्ट्रॉय कर दिया इसने, खत्म कर दिया। तो ये चीजें हैं जो एसिड रेन नुकसान पहुंचाती है, मतलब आपकी लैंड की एनिमल्स की प्लांट लाइफ को भी, एक्वेटिक को भी, जो आपके पाइप्स हैं हैवी मेटल्स उनको कोरोड कर देगी। कोरोड करने के बाद जो पानी वानी उनको में जा रहा है उस वो भी खराब हो जाएगा। मार्बल है, बिल्डिंग है, ये भी खराब हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप सबको ध्यान रखनी। I hope guys आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। कोई एक बार अगर दिक्कत हो रही है तो एक बार दोबारा सुन लीजिएगा इसको।